Hello everyone, welcome और welcome back to the channel Ritz's Corner. आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ पिछवई आर्ट वर्क का एक सौ पीस शेयर करने जा रही हूँ। I hope आप लोगों को ये बहुत पसंद आएगा। ये हमारे traditional art work series का सेकंड पार्ट है। इसके पहले मैं आप लोगों के साथ फर्स्ट पार्ट में लिप्पन आर्ट वर्क शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा तो आप बहुत कुछ मिस कर रहे हैं, तो प्लीज़ जाके उस वीडियो को चेक करिए। मुझे पता है आप लोगों को वो वीडियो भी बहुत ही अच्छा लगेगा। इतनी ढेर सारी बातें करने के बाद तो चलिए हम अपने आर्ट वर्क पे ध्यान देते हैं और बनाते हैं पिछवई आर्ट वर्क। इसे बनाने के लिए मैंने एक पुराना चकला लिया है। आप चाहे तो कोई और दूसरा वुडन पीस या फिर कार्डबोर्ड पीस ले सकते हैं, या फिर ओरिजिनली जैसे पिछवई आर्ट वर्क कपड़ों पर बनाया जाता है, आप कपड़ों पर भी ड्रॉ कर सकते हैं। पिछवई आर्ट वर्क में जो डिज़ाइन ड्रॉ की जाती हैं वो डिज़ाइन हर एक सीजन को डिमॉन्स्ट्रेट करती हैं। तो मैं यहाँ पे लोटस और उसकी फूल पत्तियाँ बना रही हूँ, जो कि समर सीजन का सिंबल है। पूरी डिज़ाइन ड्रॉ हो जाने के बाद अब मैं इस पर एक्रीलिक कलर का ही बेस कोट दे रही हूँ। आप चाहे तो जेसो भी अप्लाई कर सकते हैं। जेसो अप्लाई करने से आप जो भी कलर उसके बाद उसके ऊपर अप्लाई करेंगे वो बहुत ही उभर कर खिल कर सामने आता है। लेकिन अभी मेरे पास जेसो है नहीं, तो मैं इसे एक्रीलिक कलर से ही इसका बेस बना रही हूँ। बेस को पेंट कर लेने के बाद मैंने इसे सुखा लिया था। अब मैं इस पर जो डिज़ाइन मैंने बनाई थी उसको मैं अपने मन चाहे कलर से पेंट कर रही हूँ। एंशियंट टाइम में मंदिरों में मूर्तियों के पीछे जो पेंटिंग्स हैंग की जाती थी उसको पिछवई पेंटिंग कहते थे। चूँकि ये पीछे के साइड में हैंग की जाती थी, इसलिए इनका लोकल नेम पिछवई पेंटिंग्स पड़ गया। इसमें श्री कृष्ण भगवान के कई स्वरूपों को दर्शाया जाता था, जिसमें उनकी बाल लीलाएं, गोवर्धन लीला, शेषनाग लीला, इन सब लीलाओं को दर्शाया जाता था। पिछवई पेंटिंग्स का जो ओरिजिन है वो Nathdwara Temple से माना जाता है, जो कि राजस्थान में है। इसमें अलग-अलग मौसम के लिए अलग-अलग सिंबल होते हैं। जैसे जो मैंने लोटस बनाया है ये समर सीजन को डिमॉन्स्ट्रेट करता है।
इन पेंटिंग्स को मंदिर में उनकी सुंदरता बढ़ाने के लिए पीछे के साइड में हैंग किया जाता था। चूँकि इन पेंटिंग का जो ओरिजिन है वो Nathdwara मंदिर से माना जाता है, इसलिए इसे Nathdwara आर्ट फॉर्म भी कहा जाता है। बहुत ढेर सारे ज्ञान के साथ हमारा जो शो पीस है वो रेडी हो चुका है। आप चाहें तो इसे पूजा में यूज करें या फिर वॉल पे हैंग करें या फिर ऐसे ही कॉफ़ी टेबल पे रख दें। चूँकि मैं इसे पूजा के टाइम पर यूज करूँगी तो मैंने इसके सेंटर में एक स्वास्तिक का सिंबल बना दिया है। आप चाहें तो इसमें और भी डिटेलिंग ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो इस पे थ्री डी आउटलाइनर से आउटलाइन दे सकते हैं, मिरर वर्क कर सकते हैं या फिर पर्ल्स स्टिक कर सकते हैं। चूँकि मुझे इसे पूजा के टाइम पे यूज़ करना है तो मैं इसका सरफेस स्मूथ ही चाहती थी, तो मैंने इस पे मिरर या पर्ल वर्क नहीं किया है। आपको अगर इसे वॉल पे हैंग करना है तो आप इसमें पर्ल या मिरर वर्क कर सकते हैं या फिर इसमें टेसल्स वाली हैंगिंग भी लगा सकते हैं और इसे अपने Navratri में या फिर दिवाली डेकोरेशन में यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से हमारा जो शो पीस था वो रेडी हो चुका है। आप इसका लुक देखिए, ये बिल्कुल फेस्टिवल रेडी है। आप इसे Navratri में, दिवाली में, करवा चौथ में या फिर कोई भी व्रत त्योहार में यूज कर सकते हैं। अगर आपको मेरा ये Pichwai art work show piece अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड और family के साथ शेयर करिएगा और ऐसी और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अपना ख्याल रखिए और मेरे चैनल Ritz's Corner को देखते रहिए। Bye bye.